स्वागत है दोस्तों आज मैं दिखा रही हूँ छोटे-छोटे प्लांटर्स में, कप में, मग में और बहुत ही छोटे में लगने वाले कुछ ऐसे प्लांट्स जो देखने में बहुत खुदसूरत लगते हैं और अच्छे से इंडोर चल जाते हैं, आउट्डोर भी रह जात हैं और इंडोर भी चल जाते हैं, देखिए पहले नमबर पर मैं दिखा रही हूँ आपको यह एक ब्रूकन कप था, इसमें देखो कितना खुबसूरत यह, कम से कम पुछले एक साल से यह इसमें स्नेक प्लांट लगा हुए और दूसरा एक अर्दन प्लांटर है, उसमें य प्लांट लगा हुए और स्पाइडल प्लांट तो आप जानते ही हैं, छोटी छोटी जगह में जितने वेस के प्लांट लेट साथ में लटकते हैं, आपस उनको इतना सा कट करके और कप्स में, मग में लगाते रही है, चाहे होल हो नीचे और चाहे ना हो, यह नेक्स्ट प यह तो सब जानते ही हैं, जेड, बहुत एजीली इंडोर आउटोर ग्रोव हो जाता है, और यह नेक्स्ट है, सिंगोनियम, देखो, कितना छोटा सा एक पॉटर, एक कप है, जिसमें यह कितना अच्छे से ग्रोव कर रहा है, और नेक्स्ट है, कलेसिया फ्रेगनेंस, यह भ और नेक्स्ट मैं दिखा रही हूँ, यह स्वीट पटेटो वाइन है, यह देखो, यह भी कितने अच्छे से छोटे से प्लंटर में ग्रोव कर रही है, इसी बेन बढ़के लटक भी जाएगी यह, और नेक्स्ट मैं आपसो दिखा रही हूँ, यह टर्टल वाइन, यह भी आप सब जानते हैं, छोटी से छोटी कटी, किसी भी छोटे कप मग में लग जाती है, और नेक्स्ट जो प्लांट है, वो है, यह मनी प्लांट, वो भी देखो, इतनी खुबसूरती सी यह, छोटे से प्लांटर में लटक रहा है, आप चाहो तो इसको विंडो पास रख सकते हो, और नहीं तो आप इसको जहां ब्राइट इंडरक लाइट आती है, वहां रख सकते हो, इंडोर भी यह काफी दिनों तक चल जाते हैं, आप इसमें चाहे तो एक-दो दिल छोड़के इसमें पाने डालिए, तो यह अच्छे चलते हैं, अभी मैंने दिखाए आपको 12 ऐसे प्लांट्स जो एजीली छोटे-छोटे कप में, मग में ग्रो हो जाते हैं, अब देखो आप चाहोते हैं, इसका बॉंजाई भी बना सकते हो, इसको वीक में एक ही बार पान की जरुवत है, कोई भी ऐसा प्लांट नहीं है, इसको डेली पानी की रिक्वार्मेंट है, तो आप इसको एजीली अपनी स्टेर्स में, ट्राइंग रूम में, किसी कौर्नर में, विंडो के पास इसको रख सकते हैं, तो आपको मेरी आज की शेरिंग कैसी लगी, आप अपना ब्रोकन मग कप, कोई भी मत फैंकिये, उसमें इस तरह से छेट करने की भी जरुवत नही हैं, वर शेरिंग अच्छी लगी हो, प्लीज लाग और सब्सक्राइब, थैंक यू